हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Gyan Sathi चैनल में। Gyan Sathi लेके आया है mangalwarvratkatha. जी हाँ, भोलेनाथ के ग्यारहवें अवतार बजरंग बली की कथा है ये। तो श्रोताओं शुरू करते हैं। ऋषि नगर में केशवदत्त ब्राह्मण अपनी पत्नी अंजलि के साथ रहता था। केशवदत्त के घर धन संपत्ति की कोई कमी नहीं थी। नगर में सभी केशवदत्त का सम्मान भी करते थे, लेकिन केशवदत्त के संतान नहीं थी, जिस वजह से दोनों पति पत्नी बहुत दुखी रहते थे। प्रति मंगलवार को हनुमान जी की पूजा भी करते थे। हर मंगलवार का व्रत करते हुए कई वर्ष बीत गए। ब्राह्मण बहुत निराश हुआ, लेकिन उसने व्रत करना नहीं छोड़ा। कुछ दिनों के बाद केशवदत्त हनुमान जी की पूजा करने के लिए जंगल गया। उसकी पत्नी अंजलि घर में रह के मंगलवार का व्रत करने लगी। दोनों पति पत्नी पुत्र प्राप्ति के लिए मंगलवार का विधि पूर्वक व्रत करने लगे। अंजलि ने अगले मंगलवार को व्रत किया, लेकिन किसी कारण उस दिन अंजलि हनुमान जी को भोग नहीं लगा सकी और उस दिन वह सूर्यास्त के बाद भूखी ही सो गई। अगले मंगलवार को हनुमान जी को भोग लगाए बिना उसने भोजन नहीं करने का प्रण लिया और छः दिन तक भूखी प्यासी रही। सातवें दिन मंगलवार को अंजलि ने हनुमान जी की पूजा की, लेकिन तभी भूख प्यास के कारण अंजलि बेहोश हो गई। हनुमान जी ने स्वप्न में दर्शन देते हुए कहा, उठो पुत्री, मैं तुम्हारी पूजा पाठ से बेहद प्रसन्न हूँ। तुम्हें सुंदर और सुयोग पुत्र होने का वर देता हूँ। ये कहकर हनुमान जी बजरंगबली अंतर्ध्यान हो गए। तत्काल अंजनी ने उठकर हनुमान जी को भोग लगाया और समय भोजन किया। हनुमान जी अनु हनुमान जी की अनु अनुकृपा से अंजनी ने एक सुंदर शिशु को जन्म दिया। मंगलवार को जन्म लेने के कारण उस बच्चे का नाम मंगल प्रसाद रखा गया। कुछ दिन बाद अंजलि का पति केशवदत्त भी घर लौट आया। उसने मंगल को देखा, जो अंजलि से पूछा, ये सुंदर बच्चा किसका है? अंजलि ने खुश होते कहा, हनुमान जी ने दर्शन देने और पुत्र प्राप्त होने का वरदान देने की सारी कथा सुनाई। लेकिन केशव को उसकी बातों पर विश्वास नहीं हुआ। उसने मन में पता नहीं कैसे ये गलत विचार आ गए। अंजनी ने उसी के साथ विश्वासघात किया है। अपने पापों को छिपाने के लिए अंजनी झूठ बोल रही है। केशव दत्त ने उस बच्चे को मार डालने की योजना बनाई। एक दिन केशव दत्त स्नान के लिए कुएं पर गया। मंगल भी उसके साथ था। केशव दत्त ने मौका देखकर मंगल को कुएं में फेंक दिया और घर आकर बहाना बना दिया कि मंगल तो कुएं पर ही मेरे पास पहुंचा ही नहीं। केशव दत्त के इतने कहने से ठीक होने के बाद मंगल दौड़ता हुआ घर लौट आया। केशव दत्त मंगल को देखकर बहुत बुरी तरह हैरान हो उठा। उसी रात हनुमान जी ने केशव दत्त को स्वप्न में दर्शन देते हुए कहा, तुम दोनों के मंगलवार के व्रत के प्रसन्न होकर पुत्र जन्म का वर मैंने ही तुम्हारी पत्नी को दिया था, इसलिए तुम बेवजह उस पर शक ना करो। उसी समय केशव दत्त ने अंजलि को जगाकर उससे क्षमा मांगी और हनुमान जी के दर्शन देने की सारी कहानी सुनाई। केशव दत्त ने अपने बेटे को दिल से लगाकर बहुत प्यार किया। उस दिन के बाद आनंदपूर्वक रहने लगे। मंगलवार का विधि पूर्वक व्रत करने से केशव और उसके सभी कष्ट दूर हो गए। इसी तरह जो स्त्री और पुरुष विधि पूर्वक मंगलवार का व्रत करते हैं या कथा सुनाते हैं, हनुमान जी उनके सभी कष्ट दूर करते हैं। घर में धन संपत्ति और का और भंडार भर देते हैं। शरीर के सभी रक्त विकार के रोग भी नष्ट कर देते हैं। तो दोस्तों, आपको मैं बता दूं कुछ इम्पोर्टेंट बातें। जो मंगलवार का व्रत करे, काला और सफ़ेद कपड़ा नहीं पहनते, शाम को बजरंगबली को भोग लगाकर ही भोग प्रसाद खुद बाद में खाते हैं और नमक का प्रयोग नहीं करते। ये चीज़ों का खास ध्यान रखा जाता है। तो ये थी मंगलवार की व्रत कथा। अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और साथ में लाइक शेयर कमेंट करो। जय बजरंगबली।